राजीव। दोस्तों, मोदी सरकार ने सत्ता के 100 दिन पूरे कर लिए हैं, आप जानते हैं, लेकिन हाल ऐसा है कि न मोदी और न उनकी सरकार इन 100 दिनों का कोई जश्न मना पा रही है। मोदी आज अपने गृह राज्य गुजरात में थे और वहां से दावे कर रहे थे कि 100 दिनों में सबके लिए विकास खूब, विकास का खूब काम हुआ है। और इसके साथ ही कांग्रेस को कोसने की रस्म अदायगी भी नरेंद्र मोदी ने पूरी की उसी गुजरात से। वहीं मोदी के बाद bjp में नंबर दो पर आने वाले अमित शाह ने आज जम्मू कश्मीर में चुनाव प्रचार करते हुए कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर आतंकवाद को बढ़ावा देने का आरोप लगाया। यानी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस ये दोनों आतंकवाद को बढ़ा रहे हैं, इसे बढ़ाने का आरोप आज अमित शाह लगा रहे थे। तो दोस्तों, मोदी और शाह के अलग अलग राज्यों में दिए गए बयानों से साबित होता है कि सरकार के 100 दिन की उपलब्धियां गिनाने की जगह हुआ जनता को अब भी यही बताने में लगे हुए हैं कि कांग्रेस के वक्त में क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। bjp भले अपने 100 दिनों की बात जनता के बीच जाकर नहीं करे, लेकिन कांग्रेस ने आज बताया है कि सरकार के 100 दिन में देश को क्या कुछ भुगतना पड़ा है। सबसे पहले आइए इस वीडियो को दिखाता हूं, इस वीडियो को देखिए, उसके बाद चर्चा आगे बढ़ाएंगे। देखिए, सुनिए, समझिए क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ यहां बताया जा रहा है।
चार जून के बाद हंड्रेड डेज में मुझे क्या काम करना है अभी से मेरे पास क्लियर है।
नरेंद्र मोदी के 100 दिन में 38 रेल हादसे हुए, इनमें 21 लोगों की मौत हो गई, 26 आतंकी हमले हुए, 21 जवान शहीद हो गए। महिलाओं के खिलाफ अपराध लगातार बढ़ रहे हैं, दलितों के खिलाफ अपराध बढ़े हैं, पेपर लीक कर युवाओं का भविष्य बर्बाद कर दिया, बेरोजगारी बढ़ी, रुपए में गिरावट आई, दूध, दाल, सब्जी, गैस सब महंगा हो गया, टोल टैक्स बढ़ाया, भ्रष्टाचार के कारण पुल, सड़क, मूर्तियां, एयरपोर्ट की छत सब टूट गई। ये है नरेंद्र मोदी के 100 दिन का छोटा सा रिपोर्ट कार्ड।
और इस रिपोर्ट कार्ड को कांग्रेस ने जारी किया। तो कांग्रेस ने छोटे से वीडियो में मोदी सरकार के 100 दिन का कच्चा चिट्ठा पेश कर दिया है। इधर bjp के नेता और एनडीए के घटक दलों के नेता भी अब अपनी पार्टी की पोल खोलने में लगे हुए हैं। कल आपने देखा कि bjp सांसद रवनीत सिंह बिट्टू ने Rahul Gandhi को नंबर एक आतंकी कहा था और आज शिवसेना शिंदे गुट के विधायक संजय गायकवाड़ ने Rahul Gandhi की जीभ काटने पर 11 लाख के इनाम की घोषणा कर दी है। गायकवाड़ का आरोप है कि राहुल ने अमेरिका जाकर आरक्षण के मसले पर यानी आरक्षण खत्म करने का बयान दिया था। हालांकि यह बात सरासर झूठी है, क्योंकि bjp के IT cell ने Rahul Gandhi के वीडियो को काट छांट कर पेश किया था। जाहिर है कि bjp ने अपने ही साथी दल के विधायक को झूठी खबर में उलझा दिया है। लेकिन चिंता की बात यह है दोस्तों कि देश में नेता प्रतिपक्ष पर इस तरह हमलों की बात लगातार क्यों हो रही है और किसके कहने पर हो रही है। सुप्रिया श्रीनेत जो कांग्रेस की प्रवक्ता है, उन्होंने इस बारे में जो कुछ कहा है, आइए पहले उसको सुनते हैं। सुप्रिया श्रीनेत यहां पर इसी मसले पे कुछ कह रही हैं, सुनिए जरा।
इस देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था में पाँच बार के चुने हुए सांसद इस देश के नेता प्रतिपक्ष के लिए जिन शब्दों का प्रयोग bjp या उनके घटक दल कर रहे हैं, इस हिंसा पर वरद हस्त किसका है? ये सारे नफरती चिंटू इस तरह की बात कैसे कर पा रहे हैं? असल आतंकी ये है, इनकी जगह जेल में है, ये जेल कब जाएँगे? और अगर इनको नरेंद्र मोदी और अमित शाह का संरक्षण नहीं है तो क्या इनकी हैसियत और हिम्मत है कि ये इस तरह की बातें कर ले? आपने एक आदमी का नाम लिया, वो और भौंके तो देश को उसकी असलियत और पता चलेगी। पंजाब ने आपको पैदल कर दिया, अभी भी आप अपना पाठ नहीं पढ़े हैं। जिसकी राजनीति Rahul Gandhi के आगे पीछे घूमकर चमकी, जब वो इस तरह की बातें करता है तो शर्म आती है। लेकिन असलियत यह भी है कि जब आप कांग्रेस के सगे नहीं हुए तो bjp में आपके ऊपर भरोसा कौन कर रहा है? तो आप सिर के बल खड़े होकर चिल्लर पार्टी की तरह चिल्लाएँगे, इस तरह के बेतुके बयान देंगे। लेकिन नेता प्रतिपक्ष के खिलाफ हिंसात्मक बयान देना, हिंसा की बात करना एक लोकतंत्र में बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। और मैं इस मंच से कहती हूँ, अगर नरेंद्र मोदी और अमित शाह इन सब लोगों के खिलाफ एक्शन नहीं लेते हैं तो यह आपके इशारे पर कहा जा रहा है, आपका संरक्षण प्राप्त है। इस देश में लोकतंत्र में हिंसा की लेश मात्र जगह नहीं है। अगर आप लगातार इन चीजों को होने दे रहे हैं तो यह आपके इशारे पर चीजें हो रही हैं और कही जा रही हैं। Rahul Gandhi को इन चीजों से रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता है। Rahul Gandhi अपना काम बेखौफ होकर कर रहे हैं। राहुल।
तो Rahul Gandhi को इन सब चीजों से रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता और Rahul Gandhi बेखौफ अपना काम किए जा रहे हैं। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने जो बातें आज कही इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो आप सुन रहे थे। कांग्रेस ने साफ तौर पर नरेंद्र मोदी और अमित शाह पर इसका आरोप लगाया है और वो आप लगातार देख रहे हैं। रवनीत सिंह बिट्टू का जिक्र भी कर रही थी सुप्रिया श्रीनेत यहां पे, लेकिन दूसरी तरफ आप देख लीजिए कि क्या कुछ चल रहा है। उधर महाराष्ट्र में शिवसेना शिंदे गुट के नेता संजय गायकवाड़ ने जो कुछ कहा है कि Rahul Gandhi की जीभ काटने पर 11 लाख रुपए का इनाम, यह सब चल क्या रहा आखिर? दरअसल जिस तरह लगातार Rahul Gandhi के खिलाफ जहर उगला जा रहा है, उसमें bjp की बदनीयत खुलकर सामने आ गई है और मोदी और शाह की चुप्पी इन आरोपों को और बल देती है। वैसे राहुल आज देश वापस लौट आए हैं और उम्मीद है कि उनके आने से हरियाणा और जम्मू कश्मीर में के, का जो चुनाव है उसके प्रचार में और तेजी आएगी। Rahul Gandhi की ये तस्वीर आप देखिए जब लौटकर Rahul Gandhi आए हैं अमेरिका से। वैसे जम्मू कश्मीर में इंजीनियर रशीद की आवामी इत्तिहाद पार्टी ने प्रतिबंधित संगठन जमात इस्लामी समर्थित निर्दलीय उम्मीदवारों के साथ गठबंधन का जो ऐलान किया है, उसमें bjp का नया खेल सामने आ गया है। माना जा रहा है कि यह गठबंधन पीडीपी और इंडिया गठबंधन को नुकसान पहुंचाने के लिए किया गया है। bjp ने घाटी में यानी कश्मीर में, कश्मीर घाटी जो है उसमें केवल 19 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। आपको बता दूं कि उधर 47 सीटें हैं घाटी में और 43 यानी 43 सीटें हैं जम्मू में। 43 की 43 सीटों पर bjp ने अपने उम्मीदवार यानी जम्मू रीजन में उतारे हैं, लेकिन कश्मीर रीजन के जो 47 सीटें हैं उसमें से मात्र 19 सीटों पर bjp ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं। और ऐसे में निर्दलियों के भरोसे bjp सत्ता में आने का रास्ता बना रही है। वैसे जम्मू कश्मीर में bjp जिस तरह का खेल कर रही है उससे उसकी कमजोरी जाहिर हो रही है दोस्तों। वहीं हरियाणा में भी आसार अच्छे नहीं हैं। अपने बेटे भव्य के प्रचार में उतरे कुलदीप बिश्नोई का विरोध, सिरसा से bjp उम्मीदवार रोहतास जांगड़ का, जांगड़ा का नाम वापस लेना और अनिल विज का सीएम पद के लिए अपनी दावेदारी पेश करना, यह सब बता रहा है कि bjp कमजोर हो चुकी है और अंदर खाने सब कुछ ठीक नहीं है। इधर अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे का फैसला तो हो ही चुका है, आप सब जान चुके हैं। अब आम आदमी पार्टी नए सीएम के चेहरे पर भी फैसला ले चुकी है, जिसका खुलासा जल्द हो जाएगा। लेकिन इन सब में bjp जिस तरह घिर चुकी है उससे बाहर निकलना उसके लिए बहुत मुश्किल होगा और यह हम लगातार देख रहे हैं। एक तरफ अरविंद केजरीवाल एक अलग चाल, एक अलग सियासी चाल कह लें, वो चल रहे हैं। दूसरी तरफ Rahul Gandhi का लौट कर आना अमेरिका से और उसके बाद अब इस हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनाव में जो कुछ होने जा रहा है उस पर इसका जबरदस्त असर पड़ने वाला है, ये भी आप समझिए। और तीसरी तरफ जम्मू कश्मीर में तो आज पहले फेज के लिए चुनाव प्रचार खत्म ही हो गया है और 18 तारीख को पहले फेज का चुनाव है और दक्षिणी कश्मीर में चुनाव होने हैं ये पहले फेज में। और इसके बाद फिर घाटी का जो श्रीनगर और ये आसपास का एरिया है उसमें 25 तारीख को चुनाव होंगे और उसके बाद जम्मू रीजन में जो चुनाव होना है वो 1 अक्टूबर को होना है। तो आज से और कहें तो परसों 18 तारीख से चुनाव में मतदान की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी कश्मीर में उधर। लेकिन इधर हरियाणा में जो हो रहा है उस पर निगाहें टिकी हुई हैं। 100 दिन नरेंद्र मोदी के कार्यकाल के, लेकिन नरेंद्र मोदी जश्न की जगह bjp अपने जश्न की बात न करके कांग्रेस को कोस क्यों रही है क्या? और इसके अलावा एक और भी बहुत महत्वपूर्ण बात कि उधर बिहार में सब सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है।
अंदर खाने बहुत गड़बड़ चल रहा है। तो क्या, आइए आज चर्चा यही करेंगे कि क्या सौ दिनों में मोदी की कमजोरी देश के सामने आ गई है? ऐसे में क्या bjp बचा पाएगी अपनी सत्ता? एक बड़ा सवाल है कि क्या bjp अपनी सत्ता बचा पाएगी? क्या नरेंद्र मोदी को अब चुनाव प्रचार करने से डर लगने लगा है? इसीलिए नरेंद्र मोदी एक लंबे अंतराल के बाद पहुंचे थे डोडा जम्मू के एरिया में, और उसके बाद पहुंचे थे कुरुक्षेत्र हरियाणा में, और वहां पर कुल जो खाली कुर्सियां थीं, लोग कम थे, उसके क्या कारण हैं? बहुत सारे सवाल हैं दोस्तों, इन सवालों का जवाब ढूंढते हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल, क्या bjp बच